नमस्कार दर्शकों बंधन समाचार में मैं हूँ आपके साथ रिच्छा वर्मा खवर्च लाविजनौर के चान्दपूर से है जहां से हम आपको दिखाते हैं हमारे समभादाता एस्वी गुफ्ता की खास रिपोर्ट चान्दपूर में नगरपाली का परिश्रत की बोर्ट की मीटिंग का आईजन किया गया जिसमें सबासुदों ने हंगामा किया आपको बता दें तिहारों का सीजन चल रहा है नगर में सफाई रोशनी एवं सड़की विवस्ता को लेकर अधिकारी कंभीर नहीं है नगर में पर्थप्रकाश की विवस्ता हाफ रही है सड़के भी तूटी पड़ी है आने जाने वाले लोगों को बहुत परिशानी का सामना करना पड़ता है चान्दपूर नगरपाली का परिश्रत की बोर्ट की मीटिंग में सबासुदों ने जम कर हंगामा किया सबासुदों का आरूप है कि बोर्ट की मीटिंग में के अनुसार आयुजित नहीं की गई है 32 घंटे पहले सबासुदों को सुचना दी जाने चाहिए थी जबकि सुचना 24 घंटे पहले दी गई है 139 प्रस्तावों को पढ़ने के लिए सबासुदों को समय चाहिए था सबासुद परवेज आलम ने कहा कि 129 प्रस्तावों के लंभी फेरिस पर चर्चा करने के लिए कम से कम 3-4 घंटे का समय चाहिए था सभासुदों ने बताया कि हम नियमानुसार बैठक आयुजित करने एवम समय से बोर्ट की बैठक बुलाने के लिए कहकर हविश्य में बोर्ट की बैठक बुलाई जाने एवम प्रसावों पर चर्चा करने की बात कहकर मीटिंग हौल से भार आ गए इस समंद में यो से बात की गई तो उन्होंने कहा कि बोट की बैठक में सभासदों के साथ कुछ महिला सभासदों के परिजन भी मौजूद थे प्रसाओं पर एक एक करके चर्चा की गई, कुछ प्रसा पास भी कर दिये गए हैं यो ने कहा कि दिपावली का तिवार आ रहा है, नगर में प्रकाश की विवस्ता के लिए कुछ प्रसा पास होने थे परन्तु सभासदों ने बोट की बैठक में हंगामा करके इस प्रसाओं को लटका दिया है मगर आज 21 तारीक है और 20 तारीक में 24 घंटे पहले हमें अजन्डा दिया गया इसी बात को लेकर यो से जो महोदिया जो है उनसे हमने अपनी शिकायत रखी फिर वह जबरदस्ती जो है लोगों से जो है वो मीटिंग कराने की वो करने लेगी तो वो मीटिंग हमने आइंदा जलसा बोर्ड में कर दिया गया आज की मीटिंग में कितने प्रस्तापास होने लिए लग एक 129 पॉइंट का इनोंने अजन्डा दिया था और 24 घंटे में ना तो उसे पढ़ा जा सकता था पुरा ना ही उसे देखा जा सकता था कि हां कि कहा कहा का रख़ता है इनोंने क्या मिटिंग का समय क्या रखा ना मिटिंग का समय चार बजे था तो सामको चार बजी और इसी के साथ जुड़ रहें बंधन समाचार के साथ